दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप किस प्रकार से अपने WhatsApp के थ्रू किसी भी contact number को भेज सकते हैं। अगर आप पूरी जानकारी चाहते हैं तो आप मेरे साथ वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं यादव पांडे, स्वागत है मेरे YouTube channel target with knowledge onlineclasses में। दोस्तों, आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले मेरे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल का आइकन को भी दबाना मत भूलिए, ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँगा आपको सबसे पहले मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सकेगा। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए आज के यहाँ वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम अपने मोबाइल की स्क्रीन की ओर चलते हैं।
जैसे कि दोस्तों आप लोग अभी देख पा रहे हैं, मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर हूं। सबसे पहले मैं अपने WhatsApp को ओपन कर लूँगा। चलिए मैं अपने WhatsApp को ओपन कर लेता हूं। यहाँ पर मैंने अपने WhatsApp को ओपन कर लिया है। दोस्तों, आपको जिसके पास भी contact number भेजना है तो उसके लिए सबसे पहले उसके Whatsapp number को ओपन करना पड़ेगा। चलिए मैं एक Whatsapp number open कर लेता हूं और उसके पास contact number सेंड कर लेता हूं। इस प्रकार से मैंने एक Whatsapp number open कर लिया है। तो यहाँ पर नीचे जो टाइप बॉक्स है उस पर, उसके साइड में एक आइकन बना है, उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक किया तो मुझे document, camera, gallery, audio, location, contact दिख रहा है। ठीक है, तो मुझे क्या करना है, contact number को सेंड करने के लिए कॉन्टैक्ट पर क्लिक करना पड़ेगा। चलिए मैंने कॉन्टैक्ट पर क्लिक कर दिया। अब मुझे जिस भी नंबर को contact number को भेजना है उस नंबर को यहाँ पर मैं सिलेक्ट कर लूँगा। चलिए मैं एक नंबर सेलेक्ट कर लेता हूँ। दोस्तों, मैंने यहाँ पर एक नंबर सेलेक्ट कर लिया है। अब इसको मैं सेंड कर देता हूँ। चलिए अब हम इसको आगे फिर से सेंड कर देते हैं। दोस्तों, मैंने यहाँ पर उस नंबर को सेंड कर चुका हूँ, जैसे कि आप लोग को स्क्रीन में दिख रहा होगा। तो इस प्रकार से दोस्तों हम किसी का भी contact number को जिसके पास भेजना चाहे उसके पास बड़े आसानी से भेज सकते हैं।
दोस्तों, आप लोगों ने देखा कि हम कितने आसानी से WhatsApp के थ्रू किसी भी contact number को भेज सकते हैं। दोस्तों, यहाँ वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, वीडियो को फ्रेंड्स सर्कल के अंदर शेयर करें। तो दोस्तों, आज के लिए फिलहाल बस इतना ही। कल फिर एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।